नाडी शोधन नाडी शोधन को अनुलोम विलोम प्राणायाम के नाम से भी जाना जाता है। इस प्राणायाम की मुख्य विशेष्टा है कि ये दाएं और बाएं नासिका छिद्रों से क्रमवार श्वास प्रश्वास को रोक कर या बिना रोके किया जाता है। नाड़ी शोधन को करने के लिए सबसे पहले आप सुखासन में बैट जाएं जो की एक ध्यानात्मक आसन है अब अपने बाई हथेली को ध्यान मुद्रा में लाने के लिए अपने अंगूठे और तरजनी उंगली को आपस में छूकर एक गोले का आकार दें और अपनी मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें अब दाई हतेली को नासा गर्मुद्रा में लाने के लिए मध्यमा और तरजनी उंगली मोड़ कर बंद करें और अंगूठा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें अब अपने दाई हथिली के अंगूठे को जो की नासा ग्रमुद्रा में है अपनी दाई नासी का चिद्र पर रखकर नासी का चिद्र बंद कर ले और बाई नासी का चिद्र से सांस भीतर ले फिर बाई नासी का चिद्र अनामिका और कनिष्ठा उंगलियों से बंद कर लें और दाई नासी का चिद्र खोल कर सांस बाहर छोड़ें ये नाडी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायाम का एक चक्र है। ऐसे पांच चक्र दोहराएगे। ये नाडी शोधन का मुख्यो देश्य शरीर में उर्जा वहन करने वाली सारी नाडियों का शुद्धिकरन करके पूरे शरीर का पोशन करना है। ये रिदय रोगियों के लिए बहुत लाबदायक है। नाडी शोधन कफ सम्मन्धित विकारों को दूर करता है। नियमित रूप से नाडी शोधन का भ्यास जीवन शक्ति और एकाग्रता बढ़ाता है। और तनाव तथा वियगरता के स्तर को कम करके शांती प्रदान करता है।